हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे कि कल हमें wipro, tatamoters, godrejcp, ambujacem और grasim इसमें किस तरीके का trade लेना है और उसके पीछे का लॉजिक क्या है। तो उसमें से जो सबसे पहला स्टॉक है वह है wipro। wipro में वन आवर के चार्ट पर यहाँ पर बना हुआ है shooting star pattern. Shooting star pattern जो अप ट्रेंड को डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करता है और इसके साथ साथ में यहाँ पर बना हुआ है ट्रिपल टॉप पैटर्न। यह है फर्स्ट टॉप, यह है सेकंड टॉप और यह है थर्ड टॉप। अगर हम मैकडी और आरएसआई से भी कंफर्मेशन लेना चाहें तो आप देखोगे कि दोनों में नेगेटिव डाइवर्जेंस है। मैकडी में भी नेगेटिव डाइवर्जेंस है और आरएसआई में भी नेगेटिव डाइवर्जेंस है, जिससे यह स्टॉक कल बेयरिश हो सकता है और इसमें हम सेलिंग का पोजीशन बनाएंगे। हम किस पॉइंट पर सेल करेंगे, हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा और हमारा टारगेट क्या होगा, इसकी जानकारी आपको telegram channel पर दे दी जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके बाद जो सेकंड स्टॉक है वह है tatamoters। tatamoters में डेली के चार्ट पर यहाँ पर बना हुआ है बुलिश हरामी पैटर्न। बुलिश हरामी पैटर्न जो डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है और इसके साथ साथ में यहाँ पर बना हुआ है डबल बॉटम पैटर्न। यह है फर्स्ट बॉटम और यह है सेकंड बॉटम, जिससे यह स्टॉक कल बुलिश हो सकता है और इसमें हम बाइंग का पोजीशन बनाएंगे। इसके बाद जो थर्ड स्टॉक है वह है godrejcp। godrejcp में वन आवर के चार्ट पर यहाँ पर बना हुआ है evening star pattern. Evening star pattern जो अप ट्रेंड को डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। अगर इसी चार्ट को हम मिनिमाइज करें और एक रेक्टेंगल बनाएं तो आप देखोगे कि यह इस रेक्टेंगल को कुछ इस तरीके से फॉलो कर रहा है। तो चांस है कि कल यह स्टॉक यहाँ से इस तरीके से बेयरिश हो और इसमें हम सेलिंग का पोजीशन बनाएंगे। इसके बाद जो फोर्थ स्टॉक है वह है ambujacem। ambujacem में डेली के चार्ट पर यहाँ पर बना हुआ है बुलिश हरामी पैटर्न। बुलिश हरामी पैटर्न जो डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है और इसके साथ साथ में यहाँ पर बना हुआ है ट्रिपल बॉटम पैटर्न। यह है फर्स्ट बॉटम, यह है सेकंड बॉटम और यह है थर्ड बॉटम, जिससे यह स्टॉक कल बुलिश हो सकता है और इसमें हम बाइंग का पोजीशन बनाएंगे।
इसके बाद जो फिफ्थ स्टॉक है वह है grasim. grasim में वन आवर के चार्ट पर यहाँ पर बना हुआ है हैमर पैटर्न। हैमर पैटर्न जो डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है और इसके साथ साथ में यहाँ पर बना हुआ है डबल बॉटम पैटर्न। यह है फर्स्ट बॉटम और यह है सेकंड बॉटम, जिससे यह स्टॉक कल बुलिश हो सकता है और इसमें हम बाइंग का पोजीशन बनाएंगे। हम किस पॉइंट पर बाय करेंगे, हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा और हमारा टारगेट क्या होगा, इसकी जानकारी आपको telegram channel पर दे दी जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप ज्वाइन कर सकते हो।